तो आज की वीडियो में हम Citrus Canker को देखने वाले हैं। चूँकि ये डिजीज़ की एक सीरीज चल रही है जहां पे हमने Bsc 3rd year और Bsc 1st year में जितने भी तरीके की डिजीज़ पड़ती है उन सभी को हमने देखा है और आज की वीडियो में हम Citrus Canker Disease को देखने वाले हैं। और जैसा कि आप सभी जानते हैं कि ये टॉपिक भी Bsc 3rd year में भी है और Bsc 1st year में भी है, तो कंफ्यूज मत होइएगा। जो नई शिक्षा तकनीक लागू हुई है उनमें भी ये है, आराम से आप देख सकते हैं। चलिए अब स्टार्ट करते हैं। देखिए, बहुत ही सिंपल सी बात है, ऐसा कुछ है नहीं, आप इसके नाम से ही समझ सकते हैं कि ये क्या डिजीज़ है। ये Citrus Canker Disease है, यानी कि ये नींबू का खर्रा रोग है, ठीक है। खर्रा कहते हैं उसको हिंदी में। कैनकर का मतलब होता है खर्रा रोग, यानी कि उसमें एक, आ, ब्राउन येलो कलर के स्पॉट पड़ जाते हैं, दाग धब्बे पड़ जाते हैं। यही चीज़ पत्तियों पर होती है, यही चीज़ फल पे भी हो जाती है, स्टेम पर भी हो जाती है, यही डिजीज़ इनको फैलती है। और एक चीज़ और समझिए, ये सिट्रस जो वर्ड है वो वर्ड सीमित नहीं कर रहा है कि ये डिजीज़ सिर्फ नींबू में ही नहीं होती है। जितने भी प्रकार के जो आपके खट्टे फल होते हैं, जो आपके रूटेसी फैमिली से बिलोंग करते हैं, या आप कह सकते हैं कि जो आपकी जीनस, जो, आ, सिट्रस जीनस से जो आपके प्लांट बिलोंग करते हैं, जो फ्रूट बिलोंग करते हैं, उन सभी में ये डिजीज़ देखने को मिलती है। यानी कि बहुत सिंपल कहना चाहें तो जितने भी आपके खट्टे फल हो गए उसमें ये डिजीज़ देखने को मिलती है। जैसे आपका ऑरेंज हो गया, यानी कि संतरा, उसमें भी ये डिजीज़ देखने को मिलती है। उसके अलावा मौसमी में भी देखने को मिलती है, नींबू में भी देखने को मिलती है, यानी कि लेमन में भी देखने को मिलती है और लाइम्स में भी देखने को मिलती है। लेमन और लाइम्स में क्या अंतर है वो भी मैं बता देता हूँ। लेमन जो आपका होता है वो पीला कलर का होता है, जो आपको स्क्रीन पे दिख रहा है, और जो आपका लाइम होता है वो हरे कलर का होता है। इसके अलावा अगर बात की जाए तो इसके कुछ आकार में भी अंतर होता है। ये शायद ओवल शेप होता है और ये आपके सर्कुलर शेप में होता है। यही कुछ खास अंतर है। तो आपको इससे नहीं मतलब है, आपको इतना समझना है कि ये सिट्रस, ठीक है, सिट्रस जीनस के जो भी फ्रूट्स होते हैं, जो भी प्लांट होते हैं, उनमें ये डिजीज़ देखने को मिलती है। हमें यहाँ पे ख़ास तौर पर नींबू को लेकर पढ़ना है तो हम उसे ही देखेंगे, ठीक है। अब आपके मन में कोई डाउट नहीं होगा। चलिए अब स्टार्ट करते हैं टॉपिक। तो भैया अब हम अपनी बेसिक चीज़ को देखेंगे जो हम हर वीडियोस में देखते आते हैं कि नेम ऑफ डिजीज़ क्या है, पैथोजन क्या है, होस्ट प्लांट क्या है और इन्फेक्टेड प्लांट का कौन सा पार्ट है, वो सभी को देखेंगे। सबसे बात <laughs> सबसे पहले बात करते हैं, क्या कर रहा, सबसे पहले बात करते हैं, नहीं फंबल नहीं, सबसे पहले बात करते हैं Citrus Canker Disease की, ठीक है। तो नेम इसका क्या है, Citrus Canker Disease. बात करी जाए इसकी पैथोजन की, तो इसकी पैथोजन का नाम है जेंथोमोनास सिट्री।
जेंथोमोनास सिट्री। नाम देखिए, आप इसे कुछ भी पढ़िए उससे मेरे को कोई लेना देना नहीं है। मेरा सिर्फ एक, जब मैं अपने टाइम में था यानी कि एक से डेढ़ साल पहले, तो मेरा सिर्फ एक चीज़ पे फोकस होता था कि इस नाम को किस तरीके से प्रोनाउंस करूँ कि वर्ड मीनिंग को याद करने में दिक्कत ना हो। तो आपके लिए भी मेरी सिर्फ यही राय है कि आप कुछ भी पढ़िए उससे मेरे को कोई लेना देना नहीं है, बस उस नाम से आपकी वर्ड मीनिंग क्लियर हो जानी चाहिए। तो जैसे जेंथोमोनास सिट्री से आप पूरा वर्ड क्लियर कर सकते हैं, वर्ड मीनिंग लिख सकते हैं। इसके अलावा बात की जाए इसके होस्ट प्लांट की, तो इसका होस्ट प्लांट मैंने आपको बताया कि जो भी आपके खट्टे फल हैं लगभग वो सभी आते हैं, जैसे आपका ग्रेप्स हो गया, लेमन हो गया, ऑरेंज हो गया, ये सब क्या हैं, ये सब आपके खट्टे फल हैं। तो आप इन सभी को ले सकते हैं। हम इस वीडियो में खासकर लेमन की बात कर रहे हैं, ठीक। इन्फेक्टेड प्लांट का कौन सा पार्ट है, तो उसकी बात की जाए तो मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बता दिया कि ये पत्तियों पर भी होता है, फल पर भी होता है और उसकी तने पर भी यानी कि स्टेम पर भी होता है। तो ये सारी टॉपिक यहाँ पर ख़त्म। चलिए अब आगे की चीज़ देखते हैं। तो अब भैया आप हेडिंग डाल लीजिए इंट्रोडक्शन। इंट्रोडक्शन में हम देखेंगे कि ये सबसे पहले कहाँ पर देखा गया था, क्या है क्या नहीं है, कहाँ पर पाया गया था, कब देखा गया था, ये सारी टॉपिक क्लियर करेंगे। तो सबसे पहले आप ये समझिए कि ये उसी तरीके से, मतलब कि जैसे कि हमने पिछली वीडियो में देखा था कि वो बहुत ही कॉमन डिजीज़ थी किसकी, ब्रिंजल की, वैसे ही ये नींबू या सिट्रस जीनस से बिलोंग करने वाली जो भी आपके प्लांट्स हैं उन सभी के अंदर ये डिजीज़ देखने को मिलती है, बहुत कॉमनली देखने को मिलती है। और जिन भी जगहों पर, जिन भी जगहों पर सिट्रस जीनस से बिलोंग करने वाले जो भी प्लांट है उनका कल्टीवेशन किया जाता है, उन सभी जगहों पर यह डिजीज़ देखने को मिलती है। यानी कि सिंपल सा ये कहना है कि ये डिजीज़ भी पूरी वर्ल्ड वाइड फैली हुई है, हर जगह पे इस डिजीज़ को देखा जाता है। अब बात की जाए कि इस डिजीज़ को सबसे पहली बार कहाँ देखा गया था, तो उसकी बात की जाएगी तो ऐसा माना जाता है कि साउथ ईस्ट एशिया में देखा गया था, ठीक है। साउथ ईस्ट एशिया का मतलब क्या हो गया, चाइना, इंडिया और जापान, इन तीन जगहों को बहुत ज़्यादा दावेदार माना जाता है कि इस डिजीज़ का सबसे पहले ओरिजिन इन्हीं जगहों पर हुआ होगा। बहुत से लोगों का मानना है कि इस डिजीज़ का होम टाउन यानी कि मूल निवास कौन है भैया, यही हमारा भारत है। कुछ लोगों का मानना है कि जापान में हुआ है और कुछ लोगों का मानना है कि चाइना में हुआ है। तो इनके बीच में कभी भी आपस में वो नहीं बन पाया। अब डिजीज़ कहाँ पे उत्पन्न हुआ है इसके लिए भी आ, इत, इतनी मारा मारी है का ही कहना। तो ठीक है, कहीं पे उत्पन्न हुआ है, ये तीन प्लेसेस माने जाते हैं कि इस डिजीज़ का ओरिजिन यहीं से हुआ होगा। अब जब वैसे ही ले लीजिए, जैसे कि आपको याद होगा चावल वाला मैटर, जैसे चावल को लेके काफ़ी सारी चीज़ें बनी रहती है कि चावल की सबसे पहले ओरिजिन भारत में हुई है, बहुत से लोगों का मानना है कि चाइना में हुई है, लेकिन कभी भी क्लियरिटी नहीं हुआ है। वो लोग ये कहते हैं, हम लोग ये कहते हैं। सो ये चीज़ें बनी रहेगी और इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। चलिए अब हम आगे चलते हैं। देखिए, बात अगर डाटा की की ना जाए तो भैया ऐसा माना जाता है कि ये डिजीज़ सबसे पहले 1904 में, यानी कि 1904 में एबे के द्वारा जापान में, बात समझ गए ना, बस वही बात है कि ये 1904 में एबे के द्वारा जापान में सबसे पहले देखा गया था। और यह रोग यानी कि ये डिजीज़ संसार में उन सभी जगहों पर देखने को मिलती है जिन भी एरियाज़ में या जिन भी कंट्रीज़ में सिट्रस जीनस से बिलोंग करने वाले जो प्लांट्स हैं उनका कल्टीवेशन किया जाता है, वहाँ पर यह डिजीज़ देखने को मिलती है। और ये खासकर आपके जापान, इंडोनेशिया, आपकी इंडिया, आपके चाइना, इन सभी जगहों पर बहुत भारी मात्रा में फैला हुआ है और बहुत बड़ी समस्या भी बना हुआ है। ठीक है, इसके अलावा ये बात है, इसके अलावा ये बात भी है कि भारत को ही इस डिजीज़ का होम टाउन माना जाता है, यानी कि मूल निवास भारत को ही माना जाता है। और ये भी माना जाता है कि इसका मूल निवास जापान है। ठीक है, ये भी माना जाता है कि इसका मूल निवास चाइना है। सो इसलिए इसमें थोड़ा आपको डिफरेंस देखने को मिलेगा, तो आप इस लाइन को ही हटा दीजिए कि इसका होम टाउन क्या है, आपको इससे मतलब नहीं होना चाहिए। चलिए इस टॉपिक को यहीं पर ख़त्म करते हैं। ये आपका क्या हो गया, ये आपका इंट्रोडक्शन हो गया, इसके बारे में चीज़ें जान लिए। अब बात करते हैं इनके सिम्टम्स के बारे में। तो चलिए लक्षण देखते हैं। सबसे पहले आपको पता ही चल गया है कि ये प्लांट के कौन से पार्ट को इन्फेक्टेड करता है, तो आपको पता चल चुका है कि ये पत्तियों को भी इन्फेक्टेड करता है, फ्रूट को भी इन्फेक्टेड करता है, स्टेम को भी इन्फेक्टेड करता है। तो ये चीज़ें आपको समझ में आ गई, यानी कि आप सीधे सीधा ये कह सकते हैं कि मिट्टी के ऊपर के जितने भी पार्ट हैं, ठीक है, मिट्टी के ऊपर के जितने भी पार्ट हैं, ये उन सभी को इन्फेक्टेड करता है। यानी कि और सिंपल करना चाहें तो हम ये कह सकते हैं कि जो प्लांट का एरियल पार्ट होता है, ये डिजीज़ उनको इन्फेक्ट करती है, जड़ वगैरह को इन्फेक्ट यानी कि रूट को इन्फेक्ट नहीं करती है। और सुनिए, कान लाग सुनिएगा, देखिए, और ये कहता है कि ये डिजीज़ सबसे पहले इस डिजीज़ का जो सिम्टम है वो प्लांट की लोअर लीव्स पे दिखेगा, यानी कि जो पत्ती है, पत्ती की अपर सरफेस पे नहीं, पत्ती की लोअर सरफेस पे इसके इफ़ेक्ट दिखने सबसे पहले स्टार्ट होते हैं। वहाँ पर क्या होता है वो भी सुन लीजिए। देखिए भैया, बात कुछ ऐसी है कि सबसे पहले छोटे-छोटे गोल-गोल वाटरी और ट्रांसलूसेंट टाइप के धब्बे बनते हैं। अब आप कहेंगे ट्रांसलूसेंट क्या होता है, ऐसे समझिए, ट्रांसलूसेंट का मतलब होता है पूरी तरीके से पारदर्शी, ठीक है, तो यानी कि आर पार उसमें से दिखाई दे, तो छोटे छोटे गोल गोल ट्रांसलूसेंट यानी कि पारदर्शी धब्बे बनते हैं, जो पहले तो सिर्फ लीव्स की लोअर सरफेस पे होते हैं, लेकिन बाद में ये दोनों तरफ फैल जाते हैं, यानी कि अपर सरफेस पर भी इस तरीके के धब्बे बन जाते हैं। बाद में स्टार्टिंग में तो ये धब्बे पीले कलर का जो पीला कलर होता है उस गोले से घिरा होता है और अंदर जो होता है उसके गुलाबी कलर और हल्का ब्राउन कलर देखने को मिलता है। ठीक है, सिंपल सी बात बता रहा हूँ। स्टार्टिंग के टाइम पे ये आपके पीले कलर से घिरा रहता है। इसी पीले कलर से ये जो गोल गोल धब्बे हैं ना, इसी को हेलो कहते हैं। क्या कहते हैं? हेलो। चाहे आप हेलो कहें या आप रिंग भी कह सकते हैं। तो ये इस तरीके की रिंग जैसी संरचना से गोले गोले करके इसके ऊपर धब्बे बन जाते हैं। ये धब्बे पीले कलर के और हल्के ब्राउन या पिंक कलर के होते हैं, जो आपको इमेज में भी दिख रहा है, आप सामने से देख पा रहे हैं। यही धब्बे आपके बाद में चल के कुछ ऐसे हो जाते हैं जो आपको फिगर में दिख रहा है, यानी कि येलोविश ब्राउन कलर के हो जाते हैं, पीले और ब्राउन का मिक्सचर हो जाता है, इस तरीके का उनका हो जाता है। और भी इनकी एडवांस स्टेज में आते आते ये बहुत ही रफ हो जाते हैं, यानी कि खुरदुरे हो जाते हैं, और ये बहुत ही ब्राउन कह सकते हैं या ब्लैक कॉर्की कलर के हो जाते हैं। ठीक है, कॉर्की से मतलब ये है कि वो कर्कश हो जाते हैं, यानी कि उनमें दरारें आ जाती हैं। बात समझ गए? ठीक है, और सुनिए, चूँकि आपको पता है कि इस तरीके के जो दाग हैं या घाव है वो फलों के ऊपर भी होते हैं और स्टेम के ऊपर भी होते हैं और पत्तियों के ऊपर होते हैं, लेकिन पत्तियों को तो बेचना नहीं है और उस स्टेम को भी बेचना नहीं है, लेकिन जो फल है जब उनके ऊपर दाग पड़ जाते हैं तो उनको बेचने में कठिनाई आती है।
कि दूसरे नज़रिए से बात की जाए तो इसके खाने के ऊपर अगर बात की जाए तो इस डिजीज़ से ग्रसित, इस डिजीज़ से पीड़ित फल को अगर आप खा लेते हैं, ठीक है, अगर कोई आप ऐसा फल खाते हैं जिसको ये डिजीज़ हुई है तो कोई बड़ी बात नहीं है, ये चीज़ें नॉर्मल है। इस डिजीज़ से ग्रसित फल को आप खा सकते हैं, ठीक है, ऐसा बताया गया है। लेकिन ये है कि हम कोई भी चीज़ को देख के लेते हैं ना, तो अगर उसमें दाग आ जाता है तो उसकी वजह से इसके रेट के ऊपर काफ़ी असर पड़ता है। तो उम्मीद करता हूँ आप चीज़ें समझ गए होंगे। सो सिंपल सी बात यह है कि इस तरीके के पीले कलर के, इस तरीके के आप वो जो रिंग के शेप के जो दाग हैं, ये सिर्फ लीव्स के तक ही सीमित नहीं है, ये प्लांट की स्टेम पे भी पड़ते हैं, उसके फ्रूट पे भी पड़ते हैं। फ्रूट पे पड़ते हैं तो उसका दाम कम हो जाता है, उसकी मार्केट वैल्यू कम हो जाती है। ये सब चीज़ें आपको समझ में आ गई होगी। तो अब हम इस टॉपिक को, सिम्टम वाले टॉपिक को यहीं पे छोड़ते हैं। इससे संबंधित अगर मुझे कुछ याद आ जाता है तो टर्टर यहाँ पे एडिट करके लगा देगा, ठीक है। तो अब बात यहीं पे ख़त्म करते हैं। वैसे भी मेरे सामने भी कुछ नहीं दिख रहा है, बाद में ये सब चीज़ें इमेज यहाँ पर टर्टर लगाएगा तो आपको इमेज दिख रही होगी। इस इमेज को देख के बैठा लीजिए कि फ्रूट के ऊपर कैसा दाग पड़ता है, पत्तियों के ऊपर कैसा दाग पड़ता है, स्टेम के ऊपर कैसा दाग पड़ता है। ठीक है, टर्टर लगा देना।
अरे कोई ना मालिक, ये तो हमारा धर्म है, ये तो हम कर ही देंगे, इतना तो हम आप पे मतलब रहम खा ही सकते हैं।
चलिए सिम्टम्स के बारे में और सुनिए। जैसे जैसे जब ये डिजीज़ पुरानी होती जाती है तो जो उसके ऊपर धब्बे होते हैं ना, मतलब जब डिजीज़ अपने एडवांस वर्जन में पहुंचती है तो जो धब्बे होते हैं वो धीरे धीरे आपस में मिल के बड़े धब्बे के रूप में परिवर्तित हो जाते हैं और उन धब्बों के आरी आरी यानी कि वो धब्बे चारों तरफ से गोलाकार आपके पीले कलर से घिर जाते हैं, वो आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है। इसके अलावा क्या होते हैं, वो अनियमित आकार के हो जाते हैं, मतलब इनका जो शेप अब तक गोलाकार था वो शेप में अब परिवर्तन आने लगता है, क्योंकि ये आपस में मिलके गोले और ज़्यादा बड़े होने लगते हैं और भी ज़्यादा आज वो जो दाग होता है, वो जो घाव होता है वो बड़ा होता जाता है, ठीक है, और भी ज़्यादा क्लियर होता जाता है और भी ज़्यादा बड़ा होता जाता है। और जब इन्फेक्शन अपने एकदम चरम सीमा पे होता है तो ऐसी स्थिति में पत्तियां गिरने लगती हैं और पत्तियां एक साइड से सूखना भी स्टार्ट हो जाती हैं। ये सब चीज़ें आपको पता चल गई, ये सब उसके सिम्टम्स हैं। उम्मीद करता हूँ आप चीज़ें समझ गए होंगे। ऐसे ही सेम आपके फल के साथ भी होता है। फल की ऊपरी जो त्वचा होती है उसमें भी इसी तरीके से दाग हो जाते हैं। बस इन दाग में ये फ़र्क है कि इन दाग, इस ये जो घाव है या जो दाग है, जो स्पॉट है, उनके चारों तरफ पीला वो जो घेरा होता है वो घेरा यानी कि हेलो, ठीक है, हेलो या कह सकते हैं रिंग, ठीक है, तो वो येलो रिंग का घेरा इस फ्रूट के ऊपर नहीं होता है। बस यही सिंपल सा अंतर है। बाकी सभी के ऊपर घाव हो जाते हैं, आपके प्लांट के ऊपर भी, मतलब आपके स्टेम के ऊपर भी, आपकी लीव्स के ऊपर भी और साथ ही साथ आपके फ्रूट के ऊपर भी। तो उम्मीद है यहीं पे इसकी कहानी ख़त्म। अब ज़रा बात कर लेते हैं इसके ईटियोलॉजी की या कह सकते हैं Casual Organism की। तो आप जान लीजिए जो कि एक rod shaped gram negative aerobic bacteria है। रॉड शेप समझ रहे हैं ना, छड़ की जैसी, छड़ के आकार के जैसा होता है, ग्राम निगेटिव है और आपका क्या है, एरोबिक बैक्टीरिया है। अब एरोबिक का मतलब समझ रहे हैं ना, ऐसा बैक्टीरिया जिसको ऑक्सीजन की ज़रूरत पड़ती है। सिंपल सी बात है, ख़त्म। आगे चलते हैं। और इसमें फ्लैजिला भी प्रेजेंट होता है। ये कैप्सूल का फॉर्मेशन करते हैं, स्पोर्स का नहीं। स्पोर्स समझ रहे हैं ना, बीजाणु नहीं बनाते हैं, तो ये कैप्सूल का फॉर्मेशन करते हैं। इसके अलावा ये कहाँ से इंटर करते हैं तो आपको बता देता हूँ, ये स्टोमेटा के माध्यम से इंटर करते हैं। ये जो डिजीज़ है, ये जो जेंथोमिना सिट्री है, या तो ये स्टोमेटा के थ्रू इंटर करता है और या अगर प्लांट को कहीं घाव लग जाए, यानी कि प्लांट के लेसन से प्लांट को कहीं घाव लग जाए, उसके माध्यम से ये इंटर करता है। तो अब जब ये इंटर कर जाता है प्लांट के अंदर, तब ये जो प्लांट की सेल्स के बीच में इंट्रासेलुलर स्पेस होता है, जहाँ पे आपने, अगर आपने वो चैप्टर Bsc 2nd year में पढ़ा होगा तो वहाँ पे जाना होगा कि इंट्रासेलुलर स्पेस के बीच में ही पानी रहता है, वहीं पे पानी कलेक्ट रहता है। तो उस इंट्रासेलुलर स्पेस यानी कि जो सेल्स के बीच में इंट्रासेलुलर स्पेस होता है वहीं पर जाकर ये तेज़ी से ग्रोथ करता है। अब ग्रोथ करके क्या करता है, वो ग्रोथ करके मिडिल लैमेला को गलाकर आपके कॉर्टेक्स में इंटर कर जाता है, ठीक है। इनके इन्फेक्शन के लिए, इनके संक्रमण के लिए 20 से 35 या 30 डिग्री सेल्सियस तक का टेम्परेचर अच्छा माना जाता है। इसके अलावा ये इन्फेक्टेड पत्तियों के ऊपर 5 से 6 महीने तक रह सकते हैं और स्टेरलाइज जो लैंड होती है वहाँ पे 7 से 8 वीक तक रह सकते हैं और जो अनस्टेरलाइज्ड लैंड होती है वहाँ पे 2 वीक से 3 वीक यानी कि 2 से 3 सप्ताह तक जीवित रह सकते हैं। तो इसी के साथ इसकी कहानी ख़त्म हुई। अब हम बात करते हैं इसके डिजीज़ साइकिल की। इसकी डिजीज़ साइकिल भी इम्पॉर्टेंट है, छोटे में इसका डिजीज़ साइकिल भी पूछ देता है या पूछ सकता है, इस वजह से हम इसके डिजीज साइकिल को भी देखेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो आप ये समझिए कि जो बैक्टीरिया है वो प्लांट के अंदर इंटर कैसे कर रहा है, तो या तो उसके नेचुरल ओपनिंग से करेगा, जैसे कि नेचुरल ओपनिंग से मतलब है कि स्टोमेटा के माध्यम से करेगा, या तो प्लांट को जो घाव लगा होता है, जो उनके वाउंड्स होते हैं, जो उनके लेसन्स होते हैं या जो उनके कटे हुए भाग होते हैं, वहाँ से ये उनके अंदर इंटर कर जाता है। फिर इसके बाद आपको पता ही है कि ये इंटर करने के बाद आपके इंट्रासेलुलर स्पेस में बहुत तेज़ी से अपने आप को ग्रोथ करता है, जिसके बाद ये क्या करता है कि जो मिडल लैमेला होता है उसको गला देता है, उसको गला कर ये कॉर्टेक्स में इंटर कर जाता है, जिसके बाद इन्फेक्टेड पार्ट्स के ऊपर जो आपकी कैंकर डिजीज़ है या जो कैंकर लेसन है वो उत्पन्न होता है, वो आपका प्रोड्यूस होता है या क्रिएट होता है, सिंपल सी बात है। और इन घावों में भी जो आपके जीवाणु होते हैं वो बहुत तेज़ी से मल्टीप्लिकेशन करते हैं, यानी कि अपनी संख्या को बढ़ाते हैं, ठीक है। इसके अलावा बात आएगी कि ये डिजीज़ को फैलाने का काम कौन करता है, ठीक है। इस डिजीज़ को फैलाने का काम कौन करता है, वो तो हमने जाना कि जैंथोमोनास सिट्री की वजह से ये डिजीज़ होता है। इस डिजीज़ को ट्रांसमिशन कैसे होता है, इस डिजीज़ को फैलाने का काम कौन करता है, यानी कि सिंपल सी बात है इसका ट्रांसमिशन कैसे होता है, तो या तो इंसानों के माध्यम से होता है, या बारिश के माध्यम से होता है, या फिर किसी प्रकार के लीफ इंसेक्ट की वजह से हो सकता है। इसके अलावा भी एक रीज़न और हो सकता है कि जैसे कि जिस नर्सरी से आप ले आ रहे हैं अगर वही इन्फेक्टेड हो, मतलब वहीं से वो उसमें इन्फेक्शन पहुंच जाए, तो इस तरीके से भी आपका प्लांट इन्फेक्टेड हो सकता है। और ये काफ़ी कॉमन तरीका भी है, मतलब कॉमन है जो कई बार देखने को भी मिलता है। इसके अलावा ये जो बैक्टीरिया है जेंथोमोनास सिट्री, ये सॉइल में या किसी भी प्लांट के डेड पार्ट पर सर्वाइव नहीं कर सकता है, ये सिर्फ लिविंग पार्ट पे ही सर्वाइव कर पाता है। प्लांट के डेड पार्ट पर ना ये सर्वाइव कर सकता है और ना ही ये मिट्टी में सर्वाइव कर सकता है। तो वही लाइन जो मैंने आपको ऊपर बताई थी उस लाइन को आप यहाँ पे भी लिख सकते हैं और वहाँ पे भी लिख सकते हैं, दोनों जगह पर लिख सकते हैं। और अगर आपका इच्छा ना हो, आपके पास टाइम ना हो, तो किन्हीं एक जगहों पर भी लिख सकते हैं। ठीक है, तो आपको भी पता चल गया है कि इन्फेक्टेड लीव्स के ऊपर तो ये करीबन पाँच से छः महीने तक जीवित रह सकता है। इसके अलावा ये स्टेरलाइज सॉइल के ऊपर सात से आठ सप्ताह तक जीवित रह सकता है और अनस्टेरलाइज सॉइल के ऊपर दो से तीन सप्ताह तक जीवित रह सकता है। तो यहीं पे इसकी कहानी ख़त्म होती है। अब बात करते हैं इसके कंट्रोल मेथड के बारे में। तो देख लीजिए, ये कुछ इसके फॉलोइंग मेथड है जिसके थ्रू हम इसको कंट्रोल कर सकते हैं। अब आपको डिजीज़ पढ़ते पढ़ते कुछ आपकी डिजीज़ की कंट्रोल मेथड तो आपको ऐसे ही लग रहा होगा कि ये लाइन है जो सब में कॉमन है। मैंने कुछ दिन पहले एक वीडियो बनाई है शॉर्ट्स में, आप जाके वहाँ पे देख सकते हैं। मैंने वहाँ पे बताया है कि किस तरीके से सभी के अंदर ये कुछ डिजीज़ के ऐसे आपके कंट्रोल मेथड है जो सब में कॉमन देखने को मिलते हैं। जैसे कि जो भी आपका इन्फेक्टेड प्लांट है उसको उस फील्ड से हटाकर कहीं और पर रख के जला देना चाहिए, और मेरे से पूछेंगे तो मैं कहूँगा कि जलाना नहीं चाहिए, उसको कहीं खन के गाड़ देना चाहिए। इसकी बात ख़त्म। इसके अलावा हमें रेजिस्टेंट वैरायटीज़ का यूज़ करना चाहिए। इसके अलावा जो खेत के आसपास की घासें हैं यानी कि जो वाइल्ड वीड्स हैं उनको डिस्ट्रॉय कर देना चाहिए, ये भी सिंपल सी बात है। उसके अलावा रोपाई करने से पहले एक परसेंट बोर्डिएक्स मिक्सचर का छिड़काव कर देना चाहिए। और अगर, अगर इस डिजीज़ से इन्फेक्टेड हो जाए तो ऐसी स्थिति में पौधे के ऊपर एंटीबायोटिक जैसे कि स्ट्रेप्टोमाइसिन, फाइटोमाइसिन इस तरीके की एंटीबायोटिक का छिड़काव करना चाहिए। और इसके अलावा भी आप जो प्लांट है उसकी अच्छे से केयर, उसको प्रॉपर उसकी मेंटेनेंस करनी चाहिए ताकि कभी भी कोई दिक्कत हो तो उसे जल्द से जल्द ट्रीटमेंट मिल सके। इस तरीके से भी आप उसका ध्यान रख सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आएगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करिएगा। और केमिस्ट्री से संबंधित वीडियो देखने के लिए आप सन केमिस्ट्री एच वाई चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, वहाँ पर भी जाके देख सकते हैं, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो आज के लिए बस इतना ही, और भी वीडियोस के लिए आप हमारी प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं। Tata, bye bye.